फ्रेंड्स welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल में क्या लेवल्स रहेंगे, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डालेंगी इनके ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 4 July 2024 को यानी कि थर्सडे को यहाँ पर क्या रह सकता है क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल में। तो सबसे पहले हम पिछले दिन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डाउन ऊपर की तरफ को यहाँ पर इसके बाद डाउन साइड के लिए जो आपको लेवल्स बताए हुए थे, जो यहाँ पे जैसे रेड कैंडल ब्रेक हुई तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट टारगेट अचीव हुआ। यहाँ पर हमने आपको बताया था कि ये लेवल टूटने देना, उसके बाद फिर एंट्री होगी। तो ये वाला लेवल अभी तक नहीं टूटा है, यहाँ पर इसे सपोर्ट मिल रहा है। अगर ये टूटता है तो उसके बाद हमारे नेक्स्ट लेवल यहाँ पे उसके लिए वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो उसी तरीके से यूएस ऑयल में भी हमें गिरावट देखने को मिली और गिरावट में जो हमारे लेवल्स है वो दिए हुए लेवल्स यहाँ पे जैसे रेड कैंडल बनी तो उसके बाद इसने अल्टीमेटली काफ़ी टाइम के बाद लेकिन जो है यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया काफ़ी देर तक और उसके बाद यहाँ से बहुत लंबी रेड कैंडल बनी और इसी एरिया में अभी ये घूम रहा है। तो यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट डे यहाँ पर अब क्या हो सकता है। तो यहाँ पर जो क्रूड ऑयल है उसमें हमें गिरावट देखने को मिली है। सबसे पहले तो ये इतनी हाइट तक पहुँचा था, उसके बाद यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग थी। दूसरा यहाँ पर एक और चीज़ है कि अभी जो यूनाइटेड स्टेट्स की जो इकोनॉमिक कंडीशन है उसका यहाँ पर एफओएमसी की मीटिंग का रिजल्ट आने वाला है साढ़े ग्यारह बजे। जिस टाइम ये वीडियो बन रही है उसके थोड़ी सी देर बाद साढ़े ग्यारह बजे रात को जो है डाटा आना है। और जो वो मीटिंग मिनट्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और डॉलर इंडेक्स जिस तरफ हो जाएगा उसके बिल्कुल अपोजिट साइड को क्रूड ऑयल मूव कर सकता है। तो अभी उसका इंतज़ार हो रहा है और उसकी वजह से यहाँ पर हमें मूव देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर इसके अलावा अगर देखा जाए तो यूएस यूनाइटेड स्टेट्स की जो इकोनॉमी है उसकी हालत भी थोड़ी सी अभी थोड़ी ठीक नहीं लग रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो डिमांड है उसके ऊपर कंसर्न बन गया है। तो डिमांड जो है वो थोड़ी सी कम हो सकती है उसकी वजह से, अगर इकोनॉमिक कंडीशन जो है उसका जो डाटा आ रहा है वो अगर ठीक नहीं आ रहा है तो। और उसकी वजह से यहाँ पर हमें गिरावट आज देखने को मिली है क्रूड ऑयल में भी, क्योंकि डिमांड घट जाती है क्रूड ऑयल की उसकी वजह से। तो एक तो ये रीज़न है, तो इसकी वजह से जो है यहाँ पर डाउन साइड को मूव देखने को मिला। लेकिन आठ बजे रात को हमने टेलीग्राम चैनल पर भी आपको अपडेशन दे दिया था। आठ बजे डाटा आया था और बहुत ही अच्छा डाटा आया था। क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री जो है वो काफ़ी कम हुई थी। इन्वेंट्री का कम होने का मतलब है कि डिमांड इंक्रीज़ हुई है और उसकी वजह से यहाँ पे क्रूड ऑयल में अच्छा मूव ऊपर की ओर को आ सकता था। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्रीन कैंडल भी बन रही है, लेकिन जितना ज़्यादा मूव अच्छा आना चाहिए था उतना ज़्यादा मूव अभी तक अच्छा नहीं आया है। आगे हो सकता है कि आ जाए। तो यहाँ पर जो है अभी फिर से ये उसी जोन में वापस आ गया है, उसी रेजिस्टेंस की जोन में। इस वजह से यहाँ पर जैसे पिछले हफ्ते भी डाटा का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ा था, इस बार भी अभी तक कोई इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ा नहीं है। ऐसे तो बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है यूजुअली, लेकिन अभी जिस लेवल पर ये है उस लेवल पर इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा। तो यहाँ पर वो एक पॉजिटिव चीज़ है वैसे क्रूड ऑयल के लिए। तो अब हम यहाँ पे लेवल्स की बात कर लेते हैं और साढ़े ग्यारह बजे आप डाटा का भी ध्यान रखिए। और यहाँ पर अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यहाँ पे क्रूड ऑयल में 6963 के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है और अगर डॉलर इंडेक्स में और गिरावट हमें देखने को मिलती है तो फिर 7000 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो यहाँ पर 7037 हमारा नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे रह सकता है। जबकि डाउन साइड के लिए आप यहाँ पर इस लेवल को 6903 को ब्रेक होने दीजिए। इसके नीचे वन आवर के टाइम फ्रेम पर, वन आवर का टाइम फ्रेम हम यूज़ कर रहे हैं तो इसकी रेड कैंडल आनी चाहिए इस लेवल के नीचे, यानी कि 6902 के नीचे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट टारगेट 6867 होगा और उसके नीचे भी अगर वन आवर वाली रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट 6827 होगा। तो ये क्रूड ऑयल में हमारे लेवल्स हैं और क्रूड ऑयल में जब आप ट्रेड करते हैं तो लाखों हज़ारों में आपको मार्जिन रखना पड़ता है, लेकिन अगर आप यूएस ऑयल में ट्रेडिंग करते हैं तो आपको सिर्फ चार डॉलर से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर 24 घंटे आप ट्रेडिंग कर सकते हो। वहाँ पर mcx में एक लिमिटेड टाइम में कर सकते हो, यहाँ पे आपके पास पूरा टाइम है। तो बहुत ही फ़ायदे हैं इसके और यहाँ पर गैप अप और गैप डाउन की समस्या भी नहीं आती। सैटरडे संडे को भी आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो जल्दी से अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट जो है दोस्तों वो एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए। कैसे अकाउंट ओपन करना है जिससे कि आप यूएस ऑयल में ट्रेडिंग कर सकें, तो यहाँ पर आपके लिए मैंने वीडियोस बना रखी हैं, कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करना है। आप उन वीडियोस को यहाँ पर देखिए और देखिए कैसे अकाउंट ओपन करते हैं। और साथ ही इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें सबसे ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर आपको एक्सनेस का लिंक दिया होगा, उस पर क्लिक कीजिए और सीधा आप एक्सनेस के वेब पेज पर पहुंच जाएंगे और वहां से आप इन वीडियोस की हेल्प से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। कस्टमर केयर सपोर्ट ज़बरदस्त है एक्सनेस का। बाकी दूसरे प्लेटफॉर्म भी हैं, लेकिन दूसरे प्लेटफॉर्म जो है वो बैन हो चुके हैं, उनको आप यूज़ ना करें। मैं खुद सालों से एक्सनेस का यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप इसका यूज़ कीजिए और दुनिया में नंबर वन प्लेटफॉर्म ये बन चुका है, इसलिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ। तो यहाँ पर अब हम यूएस ऑयल की बात करें तो यहाँ पर यूएस ऑयल में यहाँ पर ये जो है आज यहाँ पर डे का हाई ये था, तो हम इस लेवल की बात करते हैं। अगर ये लेवल यहाँ पर इसके ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर उसके बाद नेक्स्ट टारगेट 83.71 रह सकता है और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो 83.91 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। और यहाँ पर जो है आपको डॉलर इंडेक्स के ऊपर भी ध्यान देना है। डॉलर इंडेक्स में अगर और कमज़ोरी आती है तो फिर ऊपर की तरफ के यहाँ पे लेवल्स हमें 84.27 तक हमें मिल सकता है। जबकि डाउन साइड के लिए 82.68 के नीचे ही अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर नेक्स्ट टारगेट 82.33 रह सकता है। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो फिर उसके बाद नेक्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पे 82.05 रह सकता है। तो दोस्तों ये हैं लेवल्स जो कि हमने आपको बताए हैं क्रूड ऑयल और USOIL के बारे में। आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही है, हम सभी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं है। तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप जरूर सलाह लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then have a nice day, good bye.